question number seven seven में कहता है जी the cost of motor vehicle was debited to purchase account in error again गाड़ी खरीदी है वो asset था उसको हमने किस में डाल दिया purchase यह जो गाड़ी है वो तो record ही नहीं होई तो गाड़ी का account क्या हो गया understood हो गया asset क्या हो गया understood जब हमने गाड़ी को purchase में डाला तो purchase बढ़ गई purchase बढ़ने से cost of sale भी बढ़ गई cost of sale बढ़ने से profit भी क्या हो गया understood हो गया तो दोनों चीज़ें क्या हो गई यहाँ बे understood हो दोनों चीज़ें एसेट को जब expense बना देंगे तो asset भी understood हो जाएगा और जब उसको expense में डाल देंगे purchase बढ़ जाएगी तो इसकी अदे profit भी understood